Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले KKalpana Industries के बारे में और ये कंपनी के बारे में इसलिए आज हम बात करने वाले क्योंकि ये स्पेशल रिक्वेस्ट है व्यूअर से, तो उनके लिए ये वीडियो भी बना रहा हूँ और ऑलरेडी ये मेरे पोर्टफोलियो में भी है, इस वजह से मैं और अच्छे से आपको ये बता सकता हूँ, ठीक है। और ये शेयर ने मुझे अभी तक प्रॉफिट दिया है, लॉस दिया है, सारी चीज़ें मैं बताऊँगा, बट पूरा डिटेल में बताऊँगा, तो आप ये वीडियो एंड तक देखो और कंपनी के बारे में समझ लो, ठीक है। तो यहाँ पर KKalpana Industries जो है ये इस्टेब्लिश 1977 में इस्टेब्लिश हुई है और niche as a quality polymer compounder बनाती है in India under the dynamic stewardship of our chairman. उनके चेयरमैन कौन है, उनका नाम है, ठीक है। और the group has culminated a status of the largest manufacturer of specialty compounds in India. तो लार्जेस्ट मैन्युफैक्चर है पॉलीमर कंपाउंडर बनाने में, ठीक है, स्पेशलिटी कंपाउंड्स बनाने में। तो वो क्या है कंपाउंड्स, क्या क्या होता है, वो सारी चीज़ें मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है। तो इसका वेबसाइट विजिट कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये इसका वेबसाइट है और यहाँ पर ये इस तरीके का वेबसाइट है इनका, ठीक है, KKalpana Industries का। और यहाँ पर उनके कहाँ कहाँ पर प्रोडक्ट यूज़ हुए हैं ये यहाँ पर बताया हुआ है, ठीक है। तो जहाँ भी इनके प्रोडक्ट यूज़ होते हैं वो उनकी इमेजेस यहाँ पर ये बता रहे हैं, ठीक है। तो किस टाइप के प्रोडक्ट्स है तो यहाँ पर मैं आपको नीचे दिखा देता हूँ। तो ये है प्रोडक्ट्स ऑफ KKalpana और ये है रीग्रेनुलेट्स, ये एक बनाते हैं, फिर बाद में कलर मास्टर बैच ये बनाते हैं, और ये यहाँ पर केबल्स के लिए, और ये XLP cables, engineering plastics, और ये PVC compounds. तो ये है कंपाउंड्स और ये बनाने का काम करती है। तो ये वायर में या कहीं पर गाड़ी में या कहीं पर भी जो मटेरियल यूज़ होता है तो ये चीज़ ऑर्डर की जाती है, ठीक है, मोस्ट ऑफ केबल्स में तो, और ये कलर्स के भी। तो इस टाइप की ये पॉलीमर चीज़ें ये बनाती है, ठीक है। और इनका बिज़नेस करती है ये बिज़नेस, ठीक है। और यहाँ पर भी बहुत सारे फुटवेयर कंपाउंड्स भी है, ये फुटवेयर में भी ये चीज़ें यूज़ हो जाती है। तो या केबल कंपाउंड्स है, तो बहुत सारे लार्ज प्रोडक्ट का यहाँ पर पूरा डिटेल दिया है, तो आप उसके अंदर जाके कंप्लीट दे सकते हो। एंटीफैब, तो उसके अंदर बहुत सारे ये, ठीक है। इंजीनियरिंग के इंजीनियर प्लास्टिक कौन से है उसके बारे में भी, नायलॉन वगैरह ये सारी चीज़ें यहाँ पर बताए हैं, ठीक है। तो ये इसका काम है, ये बिज़नेस है इनका, और अदर कौन से प्रोडक्ट्स ये सारी चीज़ें यहाँ पर दी है, तो कभी आप पूरा कंप्लीट देख सकते हो। लेकिन इस टाइप का बिज़नेस क्या है ये आपको यहाँ पर पता चल गया होगा अभी, ठीक है। तो इस टाइप का ये बिज़नेस है, ये टाइप के ये इनके प्रोडक्ट है। और इससे ये तो समझ लो ये रॉ मटेरियल है, फिनिश गुड्स ये नहीं है। तो इसका यूज़ कोई फिनिश गुड बनाने में होता है, कोई इससे और भी चीज़ें जैसे चप्पल बनाना है या कुछ रबर की चीज़ें बनानी है, वायर का ये बनाना है, तो ये इन चीज़ों को बनाने के लिए ये यूज़ होता है, ठीक है। तो ये इनका प्रोडक्ट है। अभी हम इसके शेयर देखते हैं, शेयर में क्या खासियत है, इसके शेयर की बात हम करेंगे। तो शेयर में क्या अच्छा ही है क्या बुराई है, सारी चीज़ें हम देख लेंगे, ठीक है। चलो देखते हैं इसका शेयर। तो दोस्तों यहाँ पर KKalpana Industries का यहाँ पर शेयर मैंने ओपन किया है और यहाँ पर इसका आप प्राइस देख रहे हो 45 का है और ओनली ये BSE पे लिस्टेड है और यहाँ पर सेक्टर प्लास्टिक का बताया हुआ है, ठीक है। तो और यहाँ पर इसका जो लो था 20 का था। और मैं आपको ये भी बता दूं कि ये शेयर में मेरी बाइंग 21 के प्राइस पे है, 21.50। तो इसने मुझे लगभग डबल के ऊपर रिटर्न दे चुका है, बट ये रिटर्न मैंने बुक नहीं किया है क्योंकि इसमें और भी मुझे पोटेंशियल नज़र आता है, इस वजह से मैंने रखा हुआ है शेयर, ठीक है। तो मोस्ट ऑफ में कम प्रॉफिट कभी कभी 20-21% लेकिन निकाल देता हूँ, लेकिन कोई कोई शेयर्स में थोड़े लॉन्ग टर्म और थोड़े ज़्यादा रिटर्न्स के लिए लेता हूँ। तो इसमें ऑलरेडी मैं इसमें समझ लो कि ये मार्च की मेरी बाइंग थी, मार्च में लिया था मैंने और 20-21 का प्राइस था। आज ये प्राइस मतलब लगभग लगभग एक साल हो गया है, एक साल में इसने डबल का रिटर्न दिया है। और इसने 63 भी गया था तब मैंने बेचा नहीं, लेकिन ये मार्केट अभी कंटिन्यूसली गिरा है तो इतना डाउन आ गया है, नहीं तो ये मुझे लगभग समझ लो कि 200% तो दे चुका था, ठीक है, इस टाइप का। क्योंकि 21 से 63 आप ये करोगे, डिवाइड करोगे 63 से 21 को, तो लगभग 3 गुना ये यहाँ पर रिटर्न आपको नज़र आएंगे। तो इतना रिटर्न इसने दिया था 2-3 गुना, बट फ़िलहाल अभी इसलिए नहीं इसको ये किया क्योंकि अभी भी मुझे उसमें और पोटेंशियल नज़र आ रहे हैं और मुझे इसको थोड़ा और लॉन्ग रख के देखना है क्योंकि इसका प्राइस बहुत कम है इस वजह से, ठीक है। सस्ते थोड़े शेयर्स रहते हो, थोड़ा ज़्यादा टाइम होल्ड करता और 20-21 रुपये का बाइंग प्राइस था और इसमें ज़्यादा पोटेंशियल जल्दी आ जाते हैं और प्राइस जल्दी अच्छी होते हैं और बाकी सारी चीज़ें इसमें मुझे अच्छी लगी थी, इस वजह से भी मैंने इसको रखा हुआ है। जैसे देखो स्ट्रेंथ अच्छे है 9 है, वीकनेसेस 5 है, अपॉर्चुनिटीज़ 4 है और थ्रेट कुछ भी नहीं है। तो 9 स्ट्रेंथ में इसका अर्निंग पर शेयर ग्रोथ अच्छा है, वीकनेसेस में इसका ROC अच्छा है बता रहा है, ख़राब बता रहा है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड ये गिर रहा है, तो वीकनेसेस है ये। इनसफिशिएंट यूज़ ऑफ कैपिटल, ये कैपिटल का प्रॉपर यूज़ नहीं कर रहा है ऐसा ये बता रहा है। अपॉर्चुनिटी में ये बता रहा है कि कंपनीज विथ करंट TTM जो रेशियो है लेस देन 3 साल से भी कम का इसका रेशियो PE का रेशियो आ रहा है, तो ये भी अच्छा है, सस्ता है और भी इसमें पोटेंशियल है। सेक्टर P के अगेंस्ट में इसका P और भी सस्ता नज़र आ रहा है। डिविडेंड भी दे रही है कंपनी यहाँ पर 0.44 का, तो और भी अच्छी बात है, ठीक है। और ये कंपनी ने डिविडेंड देखो ये कब दिया, ये 20 पैसे का, देखो कितनी सस्ती कंपनी होके भी इसने 20 पैसे का शेयर डिविडेंड दे चुके 17 सितंबर 2019 को। तो यहाँ पर डिटेल में चार्ट में हमको यहाँ पर नज़र आ रहा है। तो और इसका यहाँ पर फेस वैल्यू 2 का आ रहा है और इसका PB ratio भी देखो 1 पॉइंट, तो इसका डेप्ट का भी बहुत अच्छा ही होगा, कर्जा वगैरह थोड़ा कम हो सकता है, ठीक है। और यहाँ पर मैं आपको इसका अभी एडवांस चार्ट कंप्लीट दिखा देता हूँ। तो एक साल का चार्ट देख लेते हैं। तो एक साल के अंदर ये कंपनी ने लगभग देखो 20-21 के प्राइस से ये स्टार्ट होता है, ठीक है। और उसके बाद देखो लगातार ये बढ़ते जाता है और ये इसका ग्रोथ मैंने भी देख चुका हूँ क्योंकि मेरी भी मार्च की बाइंग है और मार्च से इतना बड़ा ग्रोथ आया था। फिर यहाँ पर थोड़ा डाउन साइड बाद में आ गया था, डिविडेंड भी मिला, फिर बाद में फिर से अप साइड आया तो फिर थोड़ा भी डाउन साइड आ चुका है। तो फ़िलहाल इसको तो मैंने बहुत पहले से यहाँ पे मेरी बाइंग है, इस वजह से मैं डरता नहीं हूँ और इसको मैं और होल्ड करना चाहता हूँ क्योंकि मेरे बाइंग से बहुत ऊपर है वो, ठीक है। और 5 साल का अगर चार्ट देखेंगे तो 5 साल के अंदर इसने देखो लगभग लगभग 30 का ये शेयर, ठीक है, 20-30 का ये शेयर था लो इसका। फिर वहाँ से इसने 5 साल के अंदर एक हाई मारा था इसने लगभग लगभग 54 का, 54 से ये डाउन आया, फिर अप गया, फिर डाउन आया, फिर अप गया, फिर डाउन साइड, फिर देखो इतना डाउन आने के बाद फिर यहाँ पे एक अप साइड दिखाया, वही है जो अभी रिसेंटली अप साइड दिखाया था 63 का, वही है जो ये रिसेंटली ईयर में, बट ये बीच के टाइम पे ये कुछ ज़्यादा परफॉर्म नहीं किया, ठीक है। तो इसी तरीके के चार्ट होते हैं मोस्ट ऑफ कंपनीज़ के, या किसी किसी कंपनी के इस तरीके के भी चार्ट होते हैं। और यहाँ पर मैक्स की बात करेंगे तो मैक्स में इसने देखो बहुत ज़बरदस्त रिटर्न दिए, और ये लगभग लगभग बहुत कम पैसा, 20-22 पैसे का शेयर, 23 पैसे का कुछ दिख रहा था। और BSE पे ऐसे ही प्राइस होते हैं, 21, 22, 23 ऐसे भी पैसे में शेयर्स का प्राइस होता है। तो उसके बाद देखो ज़बरदस्त इसने उछाल दिखाया है और बहुत स्पीड में भागा। फिर यहाँ पर लाइफ टाइम में इसने वही 63 इसका बड़ा हाई है। तो ये एक हाई देखो, ये एक हाई बनाया था, फिर एक ये हाई बनाया, फिर यहाँ पर एक हाई था, यहाँ पर एक हाई था। तो ऐसे बड़े बड़े हाई ये बनाते जाता है, थोड़ा गिरता है फिर बनाता है, थोड़ा अभी और गिर के फिर और ज़्यादा रिटर्न दे सकता है। बट इसके चार्ट तो फ़िलहाल लॉन्ग टर्म में तो इसने अच्छे खासे रिटर्न दिए है और मुझे थोड़ा इसको लॉन्ग करना है, देखना है और कितने रिटर्न्स ये दे सकता है, ठीक है। और यहाँ पर प्राइस एंड वॉल्यूम की बात करेंगे तो देखो इसने 1 वीक में नेगेटिव रिटर्न दिए है लगभग 0.5% के आसपास, और एक महीने में 6.5% का नेगेटिव रिटर्न है, 3 महीने में 6.5% का नेगेटिव है, और YTD इसका 11-11.5% का जनवरी से अभी तक इसका 11.5% का नेगेटिव रिटर्न है। 1 ईयर में 101-102% का नेगेटिव पॉजिटिव रिटर्न है। देखो एक साल के अंदर इसने डबल तो पैसा कर दिया है सबका। 3 साल में भी लगभग डबल ही समझ लो, 3 साल में भी पैसा डबल ही होता, बट मुझे एक साल में तो इसने डबल किया है पैसा। और KKalpana industry consolidated सितंबर 2021 का नेट सेल जो बता रहा है लगभग ये 582 का है, ठीक है। और 46% से अप है ईयर ऑन ईयर, तो इसका सेल्स भी बढ़ रहा है और अच्छा सेल्स में ग्रोथ नज़र आ रहा है, ठीक है। और यहाँ पर इसमें फाइनेंशियल का ओवरव्यू देख लेते हैं। तो फाइनेंशियल देखो 2017 में 1950 करोड़ का था, फिर थोड़ा कम हुआ 1721 करोड़ का, फिर 1982 करोड़ का, फिर 1744 करोड़ का, फिर 1550 करोड़ का सेल इसका हुआ है। तो सेल में थोड़ी सी गिरावट नज़र आई है year to year every year, ठीक है। और यहाँ पर प्रॉफिट की बात करेंगे तो देखो 26, फिर 20 करोड़, फिर 25 करोड़, फिर 30 करोड़, फिर थोड़ा सा यहाँ पर डाउन नज़र आ रहा है, ठीक है। तो ये पूरे साल का अभी तक हुआ नहीं है, साल कंप्लीट, मतलब इसका जो लास्ट रिज़ल्ट आएंगे उसके बाद ये पूरा कंप्लीट दिखाई देगा, क्योंकि इसके ये रिज़ल्ट जो है अभी तक जो सितंबर के रिज़ल्ट यहाँ पे शो कर रहे हैं, ठीक है। और भी रिज़ल्ट्स के आंकड़े आएंगे तो और भी परफॉर्मेंस दिख जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर इसमें इन्वेस्टमेंट सिर्फ प्रमोटर और पब्लिक का ही है, तो प्रमोटर के बाद जो भी बचा शेयर्स वो पब्लिक ने ले लिए, ठीक है। तो प्रमोटर के पास लगभग 75% है, तो पब्लिक के पास 25% है। तो तो दोनों ही इन्वेस्टर है इसमें। तो प्रमोटर के पास सबसे ज़्यादा शेयर्स होना अच्छी बात होती है, क्योंकि प्रमोटर को अंदर की खबर रहती है और कंपनी के बारे में, ग्रोथ के बारे में सबसे ज़्यादा उनको ही पता होता है। ठीक है, कंपनी आगे कितना बढ़ने वाली है और क्या कर सकते हैं कंपनी के साथ। तो फ़िलहाल यहाँ पर जो भी डिटेल अवेलेबल है मनी कंट्रोल पे मैंने आपको सही से दे दिया है। ठीक है, और अभी मैं इसके फाइनेंशियल दिखाऊंगा थोड़े डिटेल में, तो उसके फाइनेंशियल देख लो, उसके आंकड़े देख लो, ईयर टू ईयर क्या चेंजेस हुए, तो ये भी हम डिटेल में देख लेंगे। ठीक है, तो चलो देखते हैं इसके फाइनेंशियल्स। तो यहाँ पर स्क्रीनर पे हम इसका अभी फाइनेंशियल देखने वाले हैं और यहाँ पर फुल डिटेल में अच्छे से अवेलेबल होता है, सारी डेटा यहाँ पर प्रॉपर होता है। तो सबसे पहले यहाँ पर कंपनी का प्रॉज देखेंगे। प्रॉज मतलब पॉजिटिव चीज़ें और नेगेटिव चीज़ें कॉन्स में। तो पॉजिटिव इसमें stock is trading at 1.09 times its book value, तो अच्छे बुक वैल्यू पे ये ट्रेड कर रहा है इसका स्टॉक। और company is expected to give good quarter, तो क्वार्टर इसका अच्छा होने वाला है, ऐसा ही यहाँ पर बताया है। कॉन्स में क्या बता रहा है, the company has deliver a poor sales growth. Sales growth थोड़ा ख़राब है इसका, 3.5% का लो दिख रहा है यहाँ पर, माइनस में दिख रहा है। 5 साल से नेगेटिव रिटर्न दे रहा है, थोड़े सेल्स ग्रोथ कम है, नेगेटिव सेल्स ग्रोथ है। ठीक है, और यहाँ पर यानी माइनस 3.5%। और company has a low return on equity, equity पे रिटर्न भी अच्छे जनरेट नहीं करती, 8% के रिटर्न के हिसाब से चल रहा है ये 3 साल से। और dividend pay out has been low, तो डिविडेंड पे आउट भी बहुत परसेंटेज बहुत कम है, ज़्यादा होना चाहिए ऐसा इनका कहना है। और company's cost of borrowing seems high, तो बोरोविंग की जो कॉस्ट है उनकी ज़्यादा है, तो वो भी हम देखेंगे कि बोरोविंग कितना है। ठीक है, और यहाँ पर क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करेंगे तो देखो क्वार्टर में तो बहुत अच्छा रिजल्ट्स आ रहा था, 546 का वो टाइम पे 2019 में था और अभी भी 546 का ही बता रहा है। तभी ऑपरेटिंग प्रॉफिट 24 करोड़ बचता था एक्सपेंस जाने के बाद, और 4% मतलब उसका 24 करोड़ मतलब 4% वो टाइम पे प्रॉफिट बच रहा था, और अभी 5% बच रहा है। पूरा इस एक्सपेंसेस जाने के बाद 29 करोड़ यानी 5% ये प्रॉफिट उतना बच जाता है। ठीक है, और यहाँ पर इसका नेट प्रॉफिट की बात करें तो 8 करोड़ का नेट प्रॉफिट 2019 में किया था इसने, और अभी 14 करोड़ का कर रही है, तो थोड़ा बहुत प्रॉफिट बढ़ता हुआ नज़र आया हुआ है। ठीक है, नेट प्रॉफिट एंड लॉस की बात करें, पूरे 10 साल का यहाँ पर डेटा है और 2010 में इसने 713 करोड़ का सेल करती थी। अभी देखो 2131 करोड़ का सेल, ये अभी भी मार्च आया नहीं है, तो अभी तक का लेटेस्ट ये जो भी अपडेट है यहाँ पर बताया है जो, ठीक है, लास्ट रिजल्ट का कैलकुलेट करने के बाद तो अच्छा खासा सेल्स तो नज़र आ रहा है। एक्सपेंसेस भी उसी हिसाब से 659 करोड़ का पहले एक्सपेंस था, अभी 2000 करोड़ का, मतलब एक्सपेंसेस भी ज़बरदस्त कंपनी में होते हैं। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 55 करोड़ का था, अभी 100 करोड़ का, तो प्रॉफिट मार्जिन जो है बहुत कम नज़र आ रहा है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 8% था, अभी 5% है, तो मार्जिन बहुत कम बच रहा है इनके पास। अदर इनकम 5 करोड़ का था, अभी 22 करोड़ का। अदर इनकम थोड़ा ज़्यादा है। और इंटरेस्ट पेमेंट बहुत है कंपनी का। इंटरेस्ट पेमेंट देखो तभी 2010 में 15 करोड़ इंटरेस्ट पे करती थी, अभी 42 करोड़ का कर रही है, ठीक है। और यहाँ पर नेट प्रॉफिट कितना बच रहा है देखो, 30 करोड़ का नेट प्रॉफिट पहले बचता था 2010 में, अभी 51 करोड़ का नेट प्रॉफिट बच रहा है। तो कंपनी ऑलरेडी प्रॉफिटेबल यहाँ पर नज़र आ रही है, तो अच्छी बात होती है। और यहाँ पर बैलेंस शीट की बात करेंगे तो सबसे पहले हम मेन चीज़ मुझे यही देखना पसंद है कि कंपनी पे कर्जा कितना है और कर्जे में कुछ इम्प्रूवमेंट आया है क्या, मतलब वो गिर रहे क्या, कर्जा कम हो रहा है क्या, ये भी देखना, लोन उसका कम हो रहा है कि नहीं। तो 137 करोड़ का इसने 2010 में लोन लिया था और उसके बाद थोड़ा बढ़ते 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 लोन देखो बढ़ते, फिर अभी इसने कंपनी ने फिर से 152 करोड़ तक इसका लोन नज़र आ रहा है। बीच में बहुत बढ़ गया था, तब से इसने थोड़ा कम करते करते अभी लोन कर्जा थोड़ा कम करते 152 करोड़ तक इसने रखा है। देखो सितंबर के डेटा के हिसाब से, और दिसंबर में और थोड़ा लोन कम हुआ भी हो सकता है अगर इसके रिजल्ट्स आएंगे तो, ठीक है। तो फ़िलहाल यहाँ पर जो भी डेटा अवेलेबल है मैंने आपको कंप्लीट बता दिया है और जो ज़रूरी है वो डेटा मैंने आपको बता दिया है। तो फाइनेंशियल में फ़िलहाल अच्छी ही फाइनेंशियल से, फाइनेंशियल ख़राब नहीं है। कंपनी का प्राइस छोटा है, कम है, लेकिन फिर भी कंपनी के फाइनेंशियल बहुत तगड़े हैं, अच्छे हैं, कोई ख़राबी इतना ज़्यादा नहीं है। कम से कम कंपनी डिविडेंड देती, ये भी एक अच्छी बात होती है, ठीक है। अभी हम इसका फाइनल ओवरव्यू देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर टिकर टेप पे इसका फाइनल ओवरव्यू मैं देने वाला हूँ। और यहाँ पर एक तो इंट्रिंसिक वैल्यू यहाँ पर डेटा इनसफिशिएंट है और रिटर्न वर्सेस एफडी नेगेटिव बता रहा है, ठीक है। डिविडेंड रिटर्न भी अट्रैक्टिव नहीं है ऐसा बता रहा है। एंट्री पॉइंट अभी अच्छा है, अभी भी एंट्री कर सकते हो। और नो रेड फ्लैग मतलब कंपनी के डूबने के चांसेस नहीं है। तो 2 पॉइंट यहाँ पे फुल्ली पॉजिटिव है, 3 2 पॉइंट नेगेटिव है और एक तो कुछ बता नहीं रहा है। और डिविडेंड रिटर्न की बात करें तो अट्रैक्टिव नहीं है बता रहा है, लेकिन डिविडेंड थोड़ा बहुत दे देती है, ठीक है। इतना भी ज़्यादा नहीं है, मतलब 3-4% 5% ऐसा नहीं है, आधा परसेंट तो आधा परसेंट, लेकिन कंपनी डिविडेंड देती है, ठीक है। तो समझ लो कि 2.5 पॉइंट आपके फेवर में, 1 पॉइंट थोड़ा ख़राब है और एक के बारे में तो इनके पास डेटा ही नहीं है, ठीक है। तो और यहाँ पर मतलब इसको रिटर्न्स की यहाँ पर ही हम देख लेंगे बाकी सारी चीज़ें। तो एक हफ्ते के अंदर इसने देखो लगभग 2.5% 2.75% तक रिटर्न दिए हैं और यहाँ पर एक महीने में 2.75% रिटर्न दिए हैं और नेगेटिव रिटर्न दिए हैं एक महीने के अंदर। और यहाँ पर एक साल के अंदर, एक साल में देखो 101% तो दिया है, ये तो मैंने दिखा दिया और ऑलरेडी मुझे भी वो उतने परसेंटेज दिख रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर 5 साल के अंदर ये कंपनी ने लगभग 45% के रिटर्न दिए हैं। और यहाँ पर मैक्स की बात करेंगे तो 76% ये डाउन बता रहा है, ठीक है। तो इसके अंदर इस तरीके का क्यों बता रहा है और रिटर्न इतने कम कैसे आ रहे हैं, क्योंकि ये 2008 से ये देख रहे हैं, तो वो टाइम पे 183 का प्राइस था, ये यहाँ पर ऐसा बता रहा है। फिर उसके बाद ये डाउन आया, फिर उसके बाद देखो इस तरीके का इसका चार्ट नज़र आ रहा है, मतलब 76% ये गिरा है मैक्स के अंदर, ऐसा इसका टिकर टेप पे चार्ट पे आ रहा है, ठीक है। और SIP करने वाले को यहाँ पर बेनिफिट ज़रूर होता है, यहाँ पर ये नज़र आ रहा है। तो फ़िलहाल जो भी डेटा टिकर टेप पे है ये यहाँ पर मैं आपको दिखा दे रहा हूँ और यहाँ पर कोई मैं चार्ट के साथ या किसी चीज़ के साथ छेड़छाड़ तो नहीं कर रहा, जो भी है चीज़ें जो यहाँ पर डेटा आ रहा है वो चीज़ मैं आपको इसीलिए 2-3 जगह से मैं इसीलिए देखता हूँ कि कहीं ना कहीं पे तो चीज़ें करेक्ट होती है। और यहाँ पर स्मॉल कैप की बात करें तो 438 का यहाँ पर करोड़ का इसका स्मॉल कैपिटल है, मार्केट कैपिटल है। और ये स्मॉल कैप कंपनी और हाई रिस्क कंपनी है, क्योंकि ये निफ्टी से ज़्यादा वोलेटाइल है, 3.75% तक वोलेटाइल है निफ्टी से, 3.75 गुना, ठीक है। तो इसके रिटर्न SIP में अच्छे होते हैं और थोड़े एक साल में ही अच्छे रिटर्न्स इसने दिए हैं। बाकी इसके रिटर्न्स जो है और भी ज़्यादा आने के चांसेस है अगर बाकी कंपनी में चीज़ें अच्छी होती है। बट इसके मेरे को रिजल्ट्स देख के या इसके फाइनेंशियल देख के तो ये मुझे पॉजिटिव ही नज़र आ रहा है और ये कंपनी बाइंग के लायक आज भी है, ऐसा यहाँ पर बता रहा है। Good time to consider as a stock not in a overbought zone, तो वो भी चीज़ अच्छी होती है।
कि ले लेना चाहिए, लेकिन फ़िलहाल अभी मार्केट अप एंड डाउन बहुत हुआ है और अभी ये थोड़ा सा शेयर गिरा है, तो फ़िलहाल आप ले भी सकते हो क्योंकि 63 से बहुत गिर चुका है। तो इसमें इन्वेस्ट थोड़ा लॉन्ग टर्म के लिए भी करोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इसका इंट्रिंसिक वैल्यू का डेटा नहीं आ रहा है और ऑलरेडी ये डिविडेंड देती है, इस वजह से भी ले सकते हैं। खाली रिटर्न वर्सेस FD rate अच्छे नहीं है क्योंकि इसका जो पुराना जो है मैक्स का, इसका ये चीज़ ख़राब बता रहा है, इस वजह से इसके ये चीज़ यहाँ पर नज़र आ रही है, ठीक है। तो जो भी यहाँ पर डेटा है मैंने कम्प्लीटली आपको बता दिया है और बाकी आपकी मर्ज़ी होती है इसको बाय करना है नहीं करना है। फ़िलहाल ये तो मेरे पोर्टफोलियो में ये मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बता दिया है और अभी भी और इसको मैं होल्ड करना चाह रहा हूँ। मतलब इसका मतलब होल्ड इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैं और भी ज़्यादा इससे एक्सपेक्ट कर रहा हूँ रिटर्न्स, तो मैं इसको और देखूँगा कितने टाइम में और कितने रिटर्न्स आते हैं। तो ये मेरे पोर्टफोलियो में है, तो आपको भी आपके पोर्टफोलियो में लेना है तो आपकी मर्ज़ी होती है। ये जस्ट मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे के रख रहा हूँ, ठीक है। और डिविडेंड देती है तो कंपनी का टेंशन नहीं होता है कि कंपनी कुछ ना कुछ आपको ऐसे भी रिटर्न दे रही है और कंपनी का शेयर बढ़ेगा तो भी रिटर्न आपके मिलने वाले हैं, ठीक है। तो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब करने से कोई घाटा नहीं होगा, ठीक है। और दोस्तों के साथ शेयर करो, लाइक करो, कमेंट करो। और यहाँ पर ये वीडियो जस्ट किसी ने बोला या कोई व्यूअर देखने वाले उनको अगर किसी भी वीडियो, किसी भी शेयर के बारे में कोई वीडियो चाहिए या किसी के बारे में जानना है तो ये उन्हीं के लिए चैनल है। बट मोस्ट ऑफ मैं मेरे खुद के पोर्टफोलियो के बताता हूँ, बट उनकी रिक्वेस्ट के हिसाब से अगर उनको ये मेरे से ये चीज़ें जाननी है, देखनी है तो ज़रूर मैं आपके लिए ही ये चैनल है, आपको देखने के लिए ही है। और मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन है मैं आपको प्रोवाइड करूँगा, जो नॉलेज है वो मैं आपको शेयर करूँगा। तो आप कमेंट में बता सकते हो कि अगर आपको किसी भी शेयर के बारे में अगर आपको जानना है तो, ठीक है। तो वो चीज़ मैं आपको आपके लिए करूँगा। जैसे ये वीडियो बनाया है और पहले और ऑलरेडी कुछ शेयर्स ऐसे होते हैं कि वो मेरे खुद के पोर्टफोलियो में भी होते हैं और कुछ नहीं भी होते तो मैं उधर क्लियर क्लियर बता देता हूँ कि ये मेरे पोर्टफोलियो में नहीं है। फिर भी एक व्यूअर के रिक्वेस्ट पे या किसी सब्सक्राइबर के रिक्वेस्ट पे मैं वीडियो वो बना देता हूँ, ठीक है। तो फ़िलहाल आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करो। Thank you very much for watching my video. Thank you, bye bye.